नमस्कार हमारे सभी किसान भाइयों का स्वागत करते हैं आप सभी का एक बार फिर से फार्मिंग निशा चैनल में। आज की इस वीडियो में किसान भाइयों हम बात करेंगे कि परवल में जो परवल बाढ़ का पानी से डूब गया था उसे कैसे आप बचा सकते हैं और उसकी लत जो अधिक मात्रा में पीली हो रही है उसमें क्या प्रयोग करके आप हरी भरी फिर से कर सकते हैं। किसान भाइयों का काफ़ी सारा कमेंट आ रहे थे कि परवल को पानी से बचाने का उपाय बताइए। तो पहला कमेंट हम ले लेते हैं आज ए टू अरुण आर्य जी का। इन्होंने पूछा है परवल को पानी से कैसे बचाएं। तो इस वीडियो पर टॉपिक लेकर आ गया हूं। अरुण आर्य जी हमारा वीडियो देख रहे होंगे तो शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। दूसरा जो कमेंट है वो कंचन सिंह जी के तरफ से है, उस परवल की खेती को कैसे बचाएं। तो जो किसान भाई अभी तक नहीं जानते हैं इस वीडियो को लेकर आ गया हूं, कृपया आप लास्ट तक देखें और आप समझ जाएंगे। और कोई सवाल करना चाहते हैं तो क्वेश्चन कमेंट में कीजिए, हम आपके क्वेश्चन के रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे। किसान भाइयों किसान भाइयों यह है मेरा खेत जो आप देख सकते हैं वीडियो के स्क्रीन पे। आप लोग देख सकते हैं इसमें पहले से अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है और इसमें प्रयोग क्या किया है किसान भाइयों आगे हम वीडियो में बताने वाले हैं। पर आपको यहाँ पर दिख रहा होगा मैंने इतने परवल तोड़ के रखे हैं और इसमें ये भी बताऊंगा कि इस समय परवल का जो रेट है वो कितनी मात्रा में कितने रुपए प्रति किलो बिक रहा है। किसान भाइयों अगर आप चाहते हैं कि फिर से उसी प्रकार के फल हमारे फसल में देखने को मिले तो आपको प्रयोग में क्या लाना है। आपको यूरिया सबसे पहले एक बीघा खेत है तो करीबन चार से पाँच केजी किलोग्राम यूरिया का प्रयोग करें और दो से तीन किलो जो डीएपी का प्रयोग करें साथ में, और जो आती है जिंक, आप जिंक प्रयोग कर सकते हैं दो से तीन किलो प्रति बीघे में, और अच्छी सी लत हमारी फिर से तैयार होगी जो पानी में डूब चुकी है और फिर से प्रॉफिट उतना ही मिलेगा और परवल में किसी प्रकार का इफेक्ट पड़ने वाला नहीं। अगर बारिश अभी होती है तो यह प्रयोग अभी ना करें और बारिश की पुनः बंद होते ही आप कर सकते हैं। देख सकते हैं ये हमारा परवल है और आज इसे मैंने तोड़ करके और बेच दिया है। करीबन इसकी मूल्य या रेट के भाव की बात करें तो आज का रेट जो है किसान भाइयों चालीस से पैंतालीस रुपये प्रति किलो है और आज इसके मंडी भाव की बात करें तो पचपन से साठ रुपये किलो मंडी में जाकर बिकता है। पर आ, हम लोग गांव में ही परवल बेच देते हैं।